जै गुरुजी, so actually में बहुत अच्छा कोशन है और यह बहुत अच्छा इंपक्ट लाता है हमारी लाइफ में, क्योंकि जितना हम मिस्मैनेज करके रखते हैं अपनी चीजों को, especially to your footwear, कई लोग आते हैं, बच्चे ही होते हैं, especially एक इधर फैका, एक इधर फैका, बहुत सा माना शुरू हो जाएगा लाइफ में, importantly घर में अगर बात करो, तो वास्तु ही बहुत बड़ा ऐसा एक है, जो हमारी आसपास चीजों को असर करता है, वास करता है जहां तू, so उस सीन को अगर हम लें, तो उसमें चपल बहुत important role play करता है, जो हमारे बाहर के slippers होते हैं, वो जैसे ही आप enter करें, आप footwear को change कर लें, right? Secondly importantly, घर के सीडियों के नीचे, आपकी kitchen के अंदर, और कहीं जहां पैसे रखते हैं, lockers के आसपास, कहीं मंदर के आसपास, और bed के नीचे, especially जब हम सोने जाते हैं, तो you should avoid that, क्योंकि ये सारी energies हमारे साथ चलती है, और इनको avoid करना जरूरी होता है, और बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है, गिफ्ट करने के लिए चपल जूते भी gift करते हैं, so you should avoid gifting, आपको लेना भी नहीं चाहिए, आपको देना भी नहीं चाहिए, ये career में कहीं bad luck लेके आता है, so you should avoid that. तो बहुत सारे लोग बोलते हैं, मैंने ऐसा सुना है, कि शनी वाहर को चपलो का कोई connection बताते हैं, तो इसके बारे में आप बताइए, जी, actually मैं 2024 भी आ चुका है, उसको भी में जरूर कनेक्ट करोंगे, टोटल करेंगे तो 2 plus 2 plus 4 is 8, शनी देव का साल है, और कहीं पे अगर ठीक है, यह avoid करना बहुत जरूरी होता है, उससे फिर थोड़ी सी obstacles लाइफ में बढ़ जाती है, तो कहते हैं, शनी खराब हो जाता है, तो इस टीस का ध्यान हमेशा अपनी लाइफ में करें, और इस साल specially, I suggest all my viewers, family, कि आपको जितनी जूरत है, उतने ही footwear लेने है, आपको यह नहीं कि हर मैचिंग ड्रेस के साथ, बहुत सारे लोगों को आधत होती है, especially to the girls की, इस color के साथ, इस color को ले लें, तो उसको avoid करें, especially for this year, थोड़ा सा शनी का साल है, शनी और activate हो जाएंगे, फिर आप और अच्छी चीजों के साथ जुड सकते हैं, इवन शू सेवा कर सक अगर लगता है कि आपको शनी अक्टिवेट हो चुक है, लाइफ में, obstacles आ रही है, चीज़े slow हो गई, पता कैसे लगेगा, चीज़े slow हो जाती है, तो कहीं पर आपको ध्यान में रखना है, कि आपको donate करना है, प्लस एक simple सा फूल गुल, आपका मैं जरूर सजेस्ट करूँ और वहाँ, शू सेवा हो रही होती है, तो आप कोशिश करें, participate करें, चीज़ों को organize करके रखें, गुर्दवारों में जैसे polish होती है, शूस की वो जरूर करें, इस चीज़ का ध्यान में रखें, घर से टूटे-फूटे, शूस तुरंत remove कर दी, जो आप नहीं पहन रहें, फट्यूइ सॉक्स होती है, बहुत सरे लोग सिल के पहन लेते हैं, प्लेज अवोइट, तो यह राइट डिरेक्शन आप कोई पट्डूपलों बताना चाहें गी, डेफिनेटल, क्योंकि हमारी जो साउथ, वेस्ट और साउथ वेस्ट डिरेक्शन होती है, वहाँ प्यूट आप अपने फुट वेस्ट घर की उसी डारेक्शन में रखें, प्यूर डारेक्शन में विल्कुल भी ना रखें, लोग अर्थीस्ट में रखें, देया दर प्यूर डारेक्शन वी शूट एवोईट, बहुत सारी चीज़ें मैंने पहले भी अपने कुछ वीडियो में बत आपने बताया कि हमें डॉनेट करने है साटरड़े को और आप एक तरफ बोले खरीदने ने तो कैसे करना है पहले लेक्शन आएंगे ना अप पहले खरीद कर रख लिजे डूनेट आपको लेकिन साटरड़े को करने है कोई अभी आपने मताया कि आप पैरों में दर्द है कोई और आपके पास ऐसा भी नंबर है जिसे मैं किसी के दुख को दूर कर सुकूं बद ट्रस्ट बहुत जरूरी है यह दिहान में रखना है लेफ्ट साइड ऑफ बॉड़ी पर ही लिखना है विद ब्लू पन जो बहुत एजी लेविल हर घर में होता है ब्लू रंग के कलर से आप कभी भी लिखें लेकिन इसके ना तो टाइम की को कंडेशन है कोशिक करें दिन में दो बार क्ड लिखें अगर किसी के भी पैरों में नर्ड है और अगर किसी के भी गुटनों में दर्द है तो नंबर में स्पेसिफिकेशन में लिख रही हूं वैसे भी आप उसमें डाल दीजेगा तो इस 23-31-443 यह स्पेशल नंबर है जो आप लिखिये ट्रस से बहुत सारे लोगों के दर्द को ठीक किया इस नंबर ने आप विश्वास से लिखेंगे तो डेफिनिटली वो बिठीक होगा थैंक यू सो मुच ब्लेसिंग्स ओर्टिस